नमस्ते मित्रों, आज हम प्रत्ययों के बारे में पढ़ेंगे। बहुत लोगों से प्रश्न आ रहे थे कि प्रत्ययों के बारे में क्या किया जाए, प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं, वो सब आज उन सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। तो प्रत्ययों के बारे में अगर जानना है तो सबसे पहले आप ये जान जाइए कि प्रत्यय मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। कुछ प्रत्यय ऐसे होते हैं जो धातु के बाद लगते हैं और कुछ प्रत्यय जो शब्द यानी प्रातिपदिक के बाद लगते हैं। तो धातु के बाद जो प्रत्यय लगते हैं वो प्रत्यय लग के क्रियापद बनता है, पठति पठतः पठन्ति, गच्छति गच्छतः गच्छन्ति इत्यादि दसों लकारों में। और शब्द के बाद जो प्रत्यय लगते हैं वो सब प्रत्यय विभिन्न प्रकार के होते हैं, उनसे भी एक विशेष शब्द ही बनता है। तो अब इन दोनों प्रत्ययों का विभाजन देख लीजिए। धातु के बाद लगने वाले प्रत्यय यहाँ लिख दिए हैं, शब्द के बाद प्रत्यय लगने वाले प्रत्यय यहाँ लिख दिए हैं। तो धातु के बाद लगने वाले प्रत्यय कैसे हैं, कौन कौन से हैं? एक तो है तिंग, वो तिंग अट्ठारह प्रत्यय हैं तिंग। और फिर उसके बाद है कृत, वो कृत प्रत्ययों की संख्या कोई निर्धारित नहीं है। तो ये तिंग प्रत्यय और कृत प्रत्यय और सनादि प्रत्यय, ये तीन प्रकार के प्रत्यय धातु से लगने वाले प्रत्यय होते हैं। ये धातु के बाद ही आते हैं। तिंग यानी तिप, तिप, तस्जी इत्यादि अट्ठारह प्रत्यय। कृत यानी जो कुछ प्रत्यय हैं अण इत्यादि, जिनको लगने के बाद शब्द कृदंत बन जाता है, वो कृत प्रत्यय हैं। और सनादि सन क्यच काम्यच इत्यादि बारह प्रत्यय हैं। ये मुख्य, ये जो तीन तरह के प्रत्यय हैं, ये प्रत्यय धातु के बाद लगते हैं। शब्द के बाद यानी प्रातिपदिक के बाद लगने वाले जो प्रत्यय हैं वो हैं सुप प्रत्यय इक्कीस हैं, तद्धित प्रत्यय हैं, इनकी संख्या पूर्णतया निर्दिष्ट नहीं है, और स्त्री प्रत्यय हैं वो आठ हैं। तो इस तरह से प्रत्ययों का विभाजन हो गया। अब इनमें से आजकल प्रतियोगी परीक्षाओं की पाठ्यक्रमों में कहीं कहीं स्त्री प्रत्यय आ जाता है, एक सुप प्रत्यय तो लगभग होता ही है सब जगह। तद्धित में से मत्वर्थीय बहुत महत्वपूर्ण है, वो आता है कभी कभी। सन आदि तो कहीं नहीं आता है। कृत प्रत्ययों में कृत्य प्रत्यय कुछ विभाग है और कुछ प्रमुख प्रत्यय आते रहते हैं पाठ्यक्रम में। तिंग प्रत्यय तो प्रमुख है ही। तो ये सब का समझ लीजिए मुख्यतः प्रत्यय दो प्रकार के, धातु से लगने वाले और प्रातिपदिक के बाद लगने वाले। अब धातु के बाद लगने वाले ये तीन प्रकार के, शब्द के बाद लगने वाले ये तीन प्रकार के। अब एक एक करके सबका विवेचन किया जाएगा, पहले तिंग का, फिर कृत का, फिर सनादि का, एक एक करके विवेचन होगा, वो आप सब यहाँ पे देखते जाइए।
अब जो सबसे पहले है तिंग प्रत्यय। ये तिंग प्रत्यय के बारे में ये कह समझ जाइए कि ये तिंग प्रत्यय हमेशा धातु के बाद में ही लगता है। कभी भी किसी शब्द के बाद तिंग इत्यादि प्रत्यय नहीं लगेंगे। जिसकी धातु संज्ञा हो जाएगी उन्हीं के बाद ये सब प्रत्यय लगेंगे। तो ये प्रत्यय तिंग प्रत्यय कितने हैं? अट्ठारह हैं। उसमें से अट्ठारह प्रत्ययों में से नौ प्रत्यय परस्मै पद के हैं और तथा नौ प्रत्यय आत्मने पद के हैं। तो ये परस्मै पद और आत्मने पद क्या है, इसे विषय, विषयांतर हो जाएगा, इसलिए इसका विवेचन नहीं होता है। लेकिन ये जान जाइए कि धातु हमेशा दो प्रकार का होता है, एक परस्मैपदी या तो आत्मनेपदी। कुछ अलग भी होते हैं उभयपदी, मतलब कुछ धातु ऐसे विशिष्ट होते हैं जो परस्मैपदी भी होते हैं, आत्मनेपदी भी होते हैं। लेकिन ज़्यादातर धातुएं या तो परस्मैपदी होती हैं या तो आत्मनेपदी होती हैं। तब इन प्रत्ययों के लगने के बाद जो बनता है उसे क्रियापद कहा जाता है। वो जो शब्द बनता है, सुप्तिंगंतम पदम सूत्र कहता है कि तिंग प्रत्यय जिसके अंत में है उसको पद कहा जाता है। सुप या तिंग प्रत्यय जिसके अंत में हो उसको पद कहा जाता है। लेकिन सुप जिसके अंत में होगा वो क्रियापद नहीं हो सकता, लेकिन तिंग जिस प्रत्यय के, जिस शब्द के अंत में होगा वो जो शब्द बनेगा वो क्रियापद कहा जाएगा। तो इन प्रत्ययों के लगने के बाद क्या बनता है? क्रियापद बनता है। अब इन प्रत्ययों का तिप्तस्थिस्थ मिप्वस्मस्ताताम झ थासाथाम ध्वम इडवही महिंग, इस सूत्र में पाणिनि मुनि ने इस सूत्र के द्वारा इन 18 प्रत्ययों का पाठ किया है। यही देख लीजिए, इन्हीं सभी का ही मैंने संधि विच्छेद करके यहाँ लिख दिया है। तिप ये आया, तस ये आ गया, झी आ गया यहाँ, सिप ये देखिए यहाँ आ गया, थस ये आ गया, थ आप नीचे देखते जाइए ये रहा, मिप प्रत्यय आ गया, वस यहाँ आ गया और मस। ये नौ जो प्रत्यय हैं मस तक, ये नौ प्रत्यय शुरुआती हैं परस्मैपदी। फिर उसके बाद त से लेके जो महिंग तक नौ प्रत्यय हैं, देखते जाइए, त आताम झ थास आथाम ध्वम इट वही महिंग, ये जो नौ प्रत्यय हैं, ये नौ प्रत्ययों का को आत्मनेपदी प्रत्यय कहा जाता है। अब उदाहरण देख लेते हैं, ये सभी प्रत्यय लग के जो क्रियापद बनता है उसका उदाहरण देख लीजिए लेते हैं। तो देखिए ये है तिप प्रत्यय लगेगा तो पठती ही बने, पठती बनेगा, तस लगेगा तो पठतः, झी लगेगा तो झी में झ है उसके जगह पे अंत हो जाएगा इसलिए अंति होगा तो पठंती, सिप लगेगा तो पठसी, थस लगेगा तो पठथः, थ लगेगा तो पठथ, मिप लगेगा तो पठामी, वस लगेगा तो पठावह, मस लगेगा तो पठामः। ये प्रक्रिया इसकी बहुत लंबी है, मैं केवल परिचय मात्र बता रहा हूँ। ये तिंग प्रत्यय किसको कहा जाता है। इसी तरह ये प्रत्यय लगेंगे त आताम झ इत्यादि, तो त से एधते, आताम से एधेते, झ से एधन्ते, थास से थासा से सूत्र लग जाएगा तो एधसे, आथाम से एधे थे, ध्वम से एधध्वे, इट से एधे, वही से एधा वही, एधा वहे, महिंग से एधा महे। तो ये अट्ठारह प्रत्यय लग के इस तरह से क्रियापद बनते हैं। ये तो केवल मैंने वर्तमान काल के क्रियापद बताए हैं। इसी तरह अन्य काल में भी, अन्य लकार में भी शब्द ये धा क्रियापद बनते हैं। ये क्रियापद मुख्यतः दस लकार में होते हैं। तो ये हो गए धातु से लगने वाले प्रत्ययों में जो पहली कोटि है, तिप प्रत्यय। अब तिप के बाद दूसरी कोटि मैंने बताई थी कि कृत प्रत्यय हैं कुछ। वो कृत प्रत्यय कैसे हैं ये देख लीजिए उनका परिचय। धातु के लग, बाद लगने वाले, धातु के बाद लगने वाले बहुत सारे प्रत्यय हैं, लेकिन धातु के बाद लगने वाले तिप आदि अठारह तिंग प्रत्ययों से भिन्न जो प्रत्यय हैं उन सभी प्रत्ययों को कृत प्रत्यय कहा जाता है। सूत्र ही है कृदतिंग। कृदतिंग सूत्र कहता है कि किन तिंग प्रत्ययों से भिन्न जितने भी प्रत्यय हैं जो धातु के बाद लगते हैं वो सभी प्रत्यय कृत कहे जाते हैं। और ये प्रत्यय जिनके अंत में होते हैं, इन कृत प्र, ये कृत प्रत्यय जिसके अंत में होते हैं तो कृत अंत कृदंत हो जाते हैं। ऐसे शब्दों को कृदंत शब्द कहा जाता है। तो कृदंत शब्द किसको कहा जाता है? जिनके अंत में कृत संज्ञक प्रत्यय हो, कृत प्रत्यय हो। तो कृत प्रत्यय किसको कहा जाता है? तो वो मैंने पहले ही बता दिया कि तिप इत्यादि अठारह प्रत्ययों से भिन्न प्रत्यय को कृत प्रत्यय कहा जाता है। सूत्र है कृदतिंग, अतिंग कृत, मतलब तिंग से भिन्न जो प्रत्यय हैं वो सब कृत हैं। अब ज़्यादातर ये भी जानने योग्य है, ज़्यादातर कृदंत शब्दों के रूप तीनों लिंगों में होते हैं। जैसे एक त प्रत्यय है वो कृदंत है, वो धातु के बाद ही लगता है, तो पठितः, पठिता, पठितम, ये तीनों लिंगों में रूप चलेगा। अनियर प्रत्यय है वो कृत है तो एधनीय, एधनीया, एधनीयम, ये तीनों लिंगों में चलेगा वो रूप। और ये जो कृत इत्यादि प्रत्यय लग जाते हैं कृत प्रत्यय, तो कृत तद्धित समासाश्च से उसकी प्रातिपदिक संज्ञा हो जाती है, तो वो शब्द बन जाता है। तो उसके शब्द रूप रामः, रामो, रामाः, बालकः, बालको, बालिका इत्यादि की तरह उसके शब्द रूप चलते हैं। ये केवल सामान्य ज्ञान है, मैं इनमें कुछ बहुत गहराई में नहीं जाना चाहता। फिर इसके बाद अब आप जानिए, इनकी संख्या निश्चित नहीं है, ये प्रत्यय सैकड़ों की संख्या में है। अब संख्या निश्चित नहीं है ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आपको ये ध्यान रखना है कि आप अगर सिद्धांत कौमुदी इत्यादि को देखेंगे तो उसमें कृदंते उणादय ऐसा आएगा। मतलब कुछ उणादि प्रत्यय हैं, उण, उ इत्यादि बहुत सारे प्रत्यय हैं। वो एक एक शब्द को सिद्ध करने के लिए एक एक विशेष प्रत्ययों का विधान किया गया। बहुत सारे प्रत्यय हैं मतलब उनकी गिनती करने का साहस ही कोई नहीं करता। तो ऐसे बहुत हैं, वो सभी कृत कहे जाते हैं। तो इसलिए कृदंत के बारे में कोई ज़्यादा गिनती ही किसी ने नहीं की है। हो सकता है किसी ने की भी हो तो मेरे पास वो माहिती नहीं है। तो अब ये जान जाइए कि ये कृदंत शब्द ये कृत प्रत्यय जो बन, जहाँ से लगते हैं वो सभी क्या बन जाते हैं, वो कृदंत शब्द बन जाते हैं। और कृदंत प्रत्ययों का यही वैशिष्ट्य है कि इनमें से सभी प्रत्यय आपके पाठ्यक्रम में कहीं भी नहीं आएंगे। कुछ विशेष प्रत्यय जैसे कृत्य के साथ प्रत्यय हैं, फिर क्त, क्तवतु, तुमुन, क्त्वा इत्यादि कुछ विशेष प्रत्यय हैं जो पाठ्यक्रमों में होते हैं। अब इसके बाद तीसरा जो धातु के बाद लगने वाले प्रत्यय थे वो हैं सन आदि प्रत्यय। सन आदि, सन इत्यादि बारह प्रत्यय भी कुछ एक दो प्रत्ययों को छोड़कर सभी धातु के बाद ही लगते हैं। मतलब धातु के बाद ही लगते हैं, लेकिन कुछ इसमें अपवाद हैं, कुछ प्रत्यय जो हैं वो शब्दों के बाद भी लग जाते हैं। तो ये धातु से लगने, धातु के बाद लगने वाले प्रत्ययों की ही कोटि में आता है, लेकिन कुछ इसमें अपवाद हैं जो शब्दों के बाद भी लग जाते हैं। और लेकिन ये तिंग और कृत प्रत्ययों से भिन्न है, परंतु इनकी विशेषता ये है कि इन प्रत्ययों के लगने के बाद जो शब्द बनता है वह पुनः सनाद्यंता धातवः सूत्र से धातु बन जाता है। यही विशेषता है। जैसे उदाहरण मैंने यहाँ दे रखा है, उदाहरण आप देख लीजिए, एक एक वाक्य पढ़ेंगे तो भी इससे अवगमन हो जाएगा। जैसे पठ धातु से सन प्रत्यय लगाकर पिपठिस बन गया, वो सना संन्यंगो सूत्र से द्वित्व होगा, वो सब बहुत विस्तार का विषय है। लेकिन पठ धातु से सन प्रत्यय लगेगा तो पिपठिस ऐसा बन जाएगा, ये पिपठिस शब्द बन जाता है। और वो पिपठिस भी सनाद्यंता धातवः यह सूत्र कह देगा कि सन इत्यादि प्रत्यय जिसके अंत में है वो भी धातु कहा जाता है। तो पहले तो केवल पठ धातु था, लेकिन सन प्रत्यय लग के पिपठिस बन गया, ये भी धातु बन गया सनाद्यंता धातु से। तो धातु बन जाएगा तो धातु के बाद कौन से तिप्तसी इत्यादि तिंग प्रत्यय लगते हैं, वही तो धातु की तरह ही इनका रूप होगा। तो उस अतः पिप, ये भी धातु बन जाता है, अतः पिपठिसति, पिपठिसतः, पिपठिसंति ऐसा सब रूप बनता है। इसी तरह पठ धातु से ही णिच प्रत्यय लगता है, णिच प्रत्यय भी सन आदि में आता है। तो णिच प्रत्यय लगता है तो पाठी बन जाता है, और पाठी बन जाता है तो पहले तो मूल धातु क्या था, पठ, लेकिन णिच प्रत्यय के लगने के बाद जो पाठी बना ये भी धातु हो गया। तो पाठी धातु बनता है वो भी धातु हो गया, और इसीलिए पाठयति ऐसा रूप बनता है। इन बारह प्रत्ययों के उदाहरण सहित सूची यहाँ नीचे दी गई है, ये देख लेते हैं।
अब ये जो बारह प्रत्ययों की सूची आपके सामने है, पहला है सन प्रत्यय। इसका उदाहरण केवल ये ज़्यादातर कहीं भी आप सबके पाठ्यक्रमों में नहीं है, लेकिन केवल परिचय मात्र के लिए बताया रहा हूँ। अब ये देखिए सन प्रत्यय है, पिपठिसति, जिगमिसति, बुभूसति इत्यादि बहुत सारे इसके उदाहरण सभी धातुओं से इच्छा अर्थ में यह प्रत्यय होता है। मतलब पठितुम इच्छति, पढ़ने की इच्छा करता है, उसको आप ऐसा बोलना चाहें तो पिपठिसति बोल सकते हैं। जाने की इच्छा करता है तो जिगमिसति आप बोल सकते हैं, गंतुम इच्छति। भवितुम इच्छति, होने की इच्छा रखता है तो बुभूषति, ऐसा प्रयोग कर सकते हैं। अब ये क्यच, दूसरा प्रत्यय सनादि में क्यच, इसका उदाहरण है पुत्रीयति, क्यची च से पुत्र के अ को ई हो गया है। और ये भी पुत्रीय, क्यच, पुत्र शब्द से क्यच प्रत्यय हुआ तो पुत्रीय बनेगा, लेकिन फिर वो भी धातु बन गया सनाद्यंता धातु से तो पुत्रीयति बनेगा। पुत्रीयति इत्यादि क्यच प्रत्यय के उदाहरण है। काम्यच के पुत्र काम्यति, क्यंग कृष्णायते, ये अब एक चीज़ ये विशेषता जान जाइए कि जिस प्रत्यय में अंत में या कहीं भी ङ आता हो, ङ, अगर उस ङ की संज्ञा होती हो, यानी क्यंग में से ङ चला जाएगा, क भी चला जाएगा, ठीक है, तो क और ङ का लोप हो जाता है इसमें से, इसलिए ये ङित माना जाएगा। ङ की संज्ञा होगी और लोप होगा तो ङित माना जाएगा। और ङित प्रत्यय जितने भी होते हैं वो प्रत्यय लगने के बाद जो धातु बनता है वो सभी धातु, वो धातु हमेशा आत्मनेपद में ही होता है। अनुदात्त ङित आत्मनेपदम ऐसा सूत्र है। ङित प्रत्यय हमेशा आत्मनेपद में ही होता है, तो ये सदैव आत्मनेपद में ही रहेगा, इसलिए कृष्णायते बनेगा, कृष्णायति नहीं बनेगा। क्यश प्रत्यय है, ये क्यश प्रत्यय ये पांचवा प्रत्यय है, इसमें लोहितायति लोहितायते, लोहितादि डाज्भ्यः क्यस, ऐसा सूत्र से ये प्रत्यय हुआ है। अब ये क्यस प्रत्यय जब लगेगा तो एक सूत्र है वाक्यसः। ये वाक्यसः कहता है कि क्यस प्रत्यय लगने के बाद जो धातु बनता है वो विकल्प से आत्मनेपदी होता है। तो आत्मनेपद में उसका प्रयोग करेंगे तो लोहितायते होगा, लेकिन विकल्प से होता है इसलिए उसका दूसरा विकल्प रहेगा तो लोहितायति भी बनेगा। तो ये हो गया क्यस प्रत्यय। इसके बाद एक क्विप प्रत्यय है, वो आचार अर्थ का। वैसे क्विप प्रत्यय जो है वो कृत संज्ञक में आता है, कृत प्रत्ययों में आता है, लेकिन एक वार्तिक है, उस वार्तिक के द्वारा ये क्विप प्रत्यय इन सन आदि अठारह, सन आदि बारह प्रत्ययों में भी इसकी गणना है। और ये जो क्विप प्रत्यय है वो आचार अर्थ में, आचरण अर्थ में, उपमानादाचार्य सूत्र से, उपमानादाचार्य और उसके बाद सूत्र है कर्तुक्यंग सलोपश्च, उसके जस्ट नीचे ये वार्तिक आता है। तो ये क्विप प्रत्यय है, क्विप प्रत्यय आचार अर्थ वाला ही क्विप प्रत्यय सन आदि में आता है। तो अवगल्भते अस्वते इत्यादि ये सब बनता है।
इसी के बाद अणिच प्रत्यय है। अणिच प्रत्यय प्रेरणा अर्थ में होता है, मतलब प्रेरणा देना। एक आदमी पढ़ता है, पठ धातु है, अगर पठती कहते हैं तो हम यानी उसका अर्थ होता है पढ़ता है, और पाठयति कहते हैं तो उसका अर्थ होता है पढ़ने की प्रेरणा देता है, यानी पढ़ाता है। गच्छति कहेंगे तो जाता है, लेकिन गमयति कहते हैं तो ले जाता है, मतलब जाने की प्रेरणा देता है उसको। तो ये हो गया अणिच प्रत्यय का उदाहरण। यंग प्रत्यय यहाँ भी देखिएगा, जैसे क्यंग में ङ की संज्ञा हुई थी तो आत्मनेपद हो गया था, वैसे यंग में भी ङ की संज्ञा हुई है, तो ये भी सदैव आत्मनेपद में ही रहेगा, ये मैंने यहाँ बता दिया है अनुदात्तङित आत्मनेपदम सूत्र से। इसके उदाहरण देखिए, बो भूयते, पा पठ्यते, जंगम्यते, ये सब उदाहरण है इसके। इसमें भी संयंगो सूत्र से द्वित्व हो जाता है धातु को, तो धातु भू है, भू को ही डबल हो जाएगा तो भू भूयते, बो भूयते, विकार होके बन जाएगा। इसी तरह पठ को पा पठ्यते होगा, गम को गंग गम्यते, जंग गम्यते हो जाएगा। ये प्रयोग इस तरह से यह संयंगो सूत्र से द्वित्व होके बनता है, यानी यंग प्रत्यय का आपको यही ध्यान रखना है, ये आत्मनेपदी ही होता है। इसके बाद यक प्रत्यय आता है। यक प्रत्यय कंडवादिभ्यो यक सूत्र से होता है, तो कंडूयति कंडूयते इत्यादि रूप बनता है। क्योंकि यहाँ धातु कंडूय है, इसलिए स्वरित यितः कर्तृभिप्राय क्रियाफले सूत्र से वो कंडूय धातु उभयपदी हो जाती है, तो दोनों तरह से रूप बनते हैं। अब आय प्रत्यय तो गोप धातु से गोपू धूपू विच्छी पणि पनिभ्यः आयः सूत्र से आय प्रत्यय होता है। गोप से आय होगा तो गोपाय, वो भी धातु बन जाएगा सनाद्यंता धातु से, तो गोपायति बनेगा। ई अंग से ऋतेरियंग सूत्र से ई अंग रहेगा तो ऋतीयते बनेगा, अणिंग रहेगा तो कमेरणिंग सूत्र से अणिंग प्रत्यय होगा तो कामयते बनेगा। तो ये सब सन आदि अट्ठारह प्रत्यय हो गए। इस तरह से आपने ऊपर देखा था कि ये जो धातु से लगने वाले प्रत्यय हैं, मतलब कुछ प्रत्यय जो ऐसे हैं जो यहाँ धातु से लगने वाले थे, तिंग, कृत और सनादि। ये तिंग मैंने बता दिया कि अट्ठारह हैं, वो कैसे तिप्तजी इत्यादि। कृत प्रत्यय के बारे में परिचय दिला दिया, सन आदि बारह प्रत्ययों का भी परिचय दिला दिया। अब आएंगे शब्द के बाद लगने वाले प्रत्यय, सुप इक्कीस, तद्धित और स्त्री प्रत्यय, ये सब आगे विवेचित हैं। तो ये देखिए यहाँ आ गया सुप प्रत्यय। ये देखिए उसके बारे में सु इत्यादि इक्कीस प्रत्यय सुप प्रत्यय कहे जाते हैं। ये प्रत्यय धातुओं के बाद नहीं अपितु प्रातिपदिकों के बाद लगते हैं। धातु के बाद कभी भी सुप प्रत्यय नहीं लग सकता, सु औजस इत्यादि। ये केवल प्रातिपदिक के बाद लगेगा। और वो प्रातिपदिक क्या होता है ये सामान्य ज्ञान आप सबको होगा ही। अर्थवद धातुर प्रत्यय प्रातिपदिकम और कृतद्धित समासाश्च आप जानते ही होंगे।
तो ये जो प्रत्यय हैं, सुप प्रत्यय ये इक्कीस हैं और ये धातुओं के बाद नहीं, अपितु प्रातिपदिकों के बाद लगते हैं और ये तीन तीन करके सात विभक्तियों में विभक्त हैं। यानी सु औजस ये प्रथमा विभक्ति में, हम औत्सस ये द्वितीय विभक्ति में, ऐसे तीन तीन करके सात विभक्तियों में विभक्त हैं। इन प्रत्ययों के द्वारा ही बालकः, बालकौ, बालकाः इत्यादि शब्द रूप बनते हैं। ये जो प्रत्यय हैं, इक्कीस प्रत्यय, ये शब्दों के रूप बनाते हैं, धातु क्रियापद नहीं बनाते हैं, ये पद बनता है, शब्द पद। कर्तृपद बन सकता है, इससे अन्य सहायक पद बन सकते हैं, लेकिन इससे क्रियापद नहीं बन सकता है सुप्रत्ययों से। ये प्रत्यय सौजसमौक्षष्टाभ्याम भिस्भ्याम भ्यस घसिभ्याम भ्यस घसोसाम ज्ञो सुप सूत्र में पाणिनि जी के द्वारा कहे गए हैं। ये सूत्र आपको चौथे अध्याय में मिल जाएगा, पाणिनि के अष्टाध्यायी में। और इनकी सूची निम्नलिखित है। ये आप देख सकते हैं इनकी सूची। ये प्रत्यय हैं कैसे? सु औजस इत्यादि। सु औजस ये प्रत्यय अम औत्सस टाभ्याम भिस गेभ्याम भ्यस घसीभ्याम भ्यस घस ओस आम ङी ओस सुप। ये उसी सूत्र का पदच्छेद करके लिखा गया है। ये सब सात विभक्तियों में 21 प्रत्यय हो गए। अब ये 21 प्रत्यय में जो पहला है सु औजस, ये प्रथमा विभक्ति में और संबोधन में दोनों में लगता है, इसलिए इन दोनों के लिए मैंने यहाँ लिख दिया है। इन दोनों का उदाहरण है। सु औजस का ये उदाहरण है। रामः रामो रामाः, हे राम हे रामो हे रामाः। सु लगेगा तो रामः बनेगा या तो हे राम बनेगा संबोधन में। औ लगेगा तो रामो या तो हे रामो, जस लगेगा तो रामाः या हे रामाः बनेगा। इसी तरह अम लगेगा तो रामम, औट लगेगा तो रामो, सस लगेगा तो रामान, टा लगेगा, टा प्रत्यय लगेगा तो टा, टांग सिंह स्वामीनाथ से सूत्र से इन हो जाएगा तो रामेण, भ्याम लगेगा तो रामभ्याम, भिस लगेगा तो अतो भिस ऐस से ऐस हो जाएगा तो रामई ही बनेगा। फिर ङे लगेगा तो ङेर यह हो जाएगा तो गी के ङे के जगह पे यह आ जाएगा तो रामाय होगा। भ्याम रहेगा तो रामाभ्याम होगा, भ्यस रहेगा तो रामेभ्यः। इसी तरह ngसी रहेगा तो टांग सिंह स्वामीनाथ स्याह सूत्र से अत हो जाएगा ngसी के जगह पे और ngस के जगह पे स्य हो जाएगा। तो ngसी के जगह पे अत होगा तो रामात, रामाभ्याम भ्याम लगेगा, भ्यस लगेगा तो रामेभ्यः। ङी लगेगा तो ङे ङी के ई को ई के जगह पे ए हो जाएगा तो ए रामे हो जाएगा, फिर रामयो होगा, ओस लगेगा, सुप लगेगा तो रामेशु होगा। क्षमा करेंगे, यहाँ पे रामाभ्याम नहीं है, यहाँ ये रामयो ही होगा, जो ये नीचे लिखा है उसी का प्रतिकृति यहाँ है, वो एक गलती हो गई है। तो यहाँ रामयो होगा। अब आया तद्धित प्रत्यय।
ये तद्धित प्रत्यय सुबंत शब्दों के बाद भव, अपत्य, भवन, मत्वर्थ इत्यादि अनेक अर्थों में, प्राग दिव्यतीय इत्यादि बहुत सारे अर्थों में ये प्रत्यय लगते हैं, लेकिन ये इनकी विशेषता है कि ये सुबंत शब्दों के बाद ही लगते हैं। ये ऐसे लगने वाले प्रत्यय क्या कहे जाते हैं? तद्धित प्रत्यय कहे जाते हैं। और इनकी संख्या निश्चित नहीं है, मतलब क्या है, वही बात है कि इसकी गणना नहीं की गई है। तो इनमें यही बात है, इनमें और कृत प्रत्ययों में यही भेद है। कुछ कृत प्रत्यय भी हैं जो आपने ऊपर देखा था, अण प्रत्यय एक कृत प्रत्यय है और एक अण प्रत्यय तद्धित भी है। यक यत प्रत्यय एक तद कृत भी है और यत प्रत्यय एक तद्धित भी है। तो इनमें और कृत प्रत्ययों में यही भेद है कि ये शब्दों के बाद लगते हैं। तद्धित प्रत्यय शब्दों के बाद लगेगा। अगर यत प्रत्यय शब्दों के बाद लगा है तो वो तद्धित हो जाएगा, अगर वही धातु के बाद लगा है तो वो कृत हो जाएगा। लेकिन जबकि कृत प्रत्यय कैसे लगते हैं? धातुओं के बाद लगते हैं। तो यदि धातु के बाद लगेगा तो वो कृत होगा और शब्दों के बाद लगेगा तो वो क्या होगा? तद्धित होगा। इसका इसकी एक विशेषता ये भी है कि ये सभी प्रत्यय चतुर्थ और पंचम अध्याय में है, जबकि जो कृत प्रत्यय हैं वो तीसरे अध्याय में ही हैं। चौथे और पांचवें अध्याय में अष्टाध्यायी के वो तद्धित प्रत्यय कहे गए हैं और तीसरे अध्याय में कृत प्रत्यय या तिङंत प्रत्यय इत्यादि कहे गए हैं, धातु के बाद लगने वाले। और ये बहुत सारे अलग अलग अर्थों में होते हैं। इनमें एक और पहचान है कि इनमें अधिकतम शब्दों में प्रथम स्वरवर्ण की जगह पर वृद्धि हो जाती है। वृद्धि यानी आ आई औ। जैसे दशरथ शब्द से दासरथी बनता है अपत्य अर्थ में, ये अपत्य अर्थ है ना, तो इस तरह से दशरथ शब्द से दासरथी बनेगा। दशरथ में प्रथम स्वर वर्ण द है, द के बाद आने वाला अ है, उस अ के जगह पे आ हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगी। इसी तरह सुपर्ण शब्द से सौपर्णेय बनेगा, सु से उ के जगह पे औ हो जाएगा, सौपर्णेय बनेगा। ये ज़्यादातर तद्धित प्रत्ययों का ये भी एक पहचान है कि ज़्यादातर उनमें आदि जो स्वरवर्ण है, प्रथम स्वरवर्ण है, उसके जगह पर वृद्धि हो जाती है। और एक पहचान ये भी मैंने बता ही दिया कि ये प्रत्यय कृत प्रत्यय से किस तरह से भिन्न होते हैं। अब प्रत्ययों में अंतिम प्रकार है स्त्री प्रत्यय। स्त्री प्रत्ययों के बारे में क्या यहाँ लिखा है देख लीजिए कि किसी भी पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग बनाने के लिए जो प्रत्यय लगाए जाते हैं वो प्रत्यय क्या कहे जाते हैं, वो सभी प्रत्यय स्त्री प्रत्यय कहे जाते हैं। और ये स्त्री प्रत्यय कितने हैं? आठ हैं।
और इनकी सूची तथा प्रमुख उदाहरणों के साथ अधोनिर्दिष्ट है। ये सूत्र, ये देखिए कुछ प्रत्यय हैं। मैंने सूत्रों का यहाँ संकलन नहीं किया है क्योंकि सूत्र अगर बताया जाएगा तो विस्तार से विषय हो जाएगा। मैं केवल इस भाग में केवल प्रत्ययों का सामान्य परिचय बता रहा हूँ। अगर किसी को प्रश्न होगा तो इसमें अंत में आप प्रश्न पूछ सकते हैं। अब टाप प्रत्यय है, पहला प्रत्यय वो अजादता टाप सूत्र से होता है, उसका उदाहरण अजा, एड़का, बाला, मूशिका इत्यादि है। इसके अंत में आ आ जुड़ जाएगा। चाप प्रत्यय का उदाहरण है सूर्या, आवट्या इत्यादि। डाप प्रत्यय है सीमा, वामा, दामा, बहुराजा, बहुतक्षा इत्यादि हैं। अब आपको ये प्रश्न होगा कि चाप में भी अ बचता है, आप टाप में भी आ बचता है, चाप में भी आ बचता है और डाप में भी आ बचता है। चुटू से इन तीनों वर्णों की संज्ञा हो जाती है और हलंत्यम से प की संज्ञा हो जाती है तीनों। तो केवल आ आ बचता है तो तीनों प्रत्यय तीन अलग अलग प्रत्यय क्यों बनाए पाणिनि जी ने? केवल एक ही प्रत्यय बनाते। तो ऐसी बात नहीं है, इन तीनों में बहुत भेद है। इन तीनों में भेद ये है कि आपको मूल शब्द अज है तो अजा बनेगा, मूल शब्द सूर्य है तो सूर्या बनेगा। ये तो कोई इन दोनों में कोई विशेष भेद नहीं, कोई इन दोनों में यही भेद है कि चाप प्रत्यय कहाँ जहाँ भी होगा वहाँ अंत में या या आएगा, सूर्या, आवट्या इत्यादि, अंत में केवल या आएगा, ये चाप प्रत्यय है। जबकि टाप प्रत्यय में ऐसा कोई नियम नहीं है। यंग चाप सूत्र है, इसलिए यंग अंत शब्दों से ही चाप प्रत्यय होता है, तो यंग अंत होगा तो या ही आएगा। और डाप प्रत्यय क्या होता है? डाप प्रत्यय में ड की संज्ञा होती है, इसलिए मूल शब्द के अंतिम अच सहित जो भाग है उसका लोप भी हो जाता है। जैसे सीमन शब्द है तो सीमन से डाप लगेगा तो सीम आ, सीमन आ होगा, लेकिन सीमन में जो अन है उसका लोप हो जाएगा तो सीमा ही बनेगा। वैसे अगर टाप प्रत्यय होता तो सीमना होता, वामन शब्द से वामना होता, दामन शब्द से दामना होता, बहुराजन शब्द है तो बहुराजना होता। लेकिन ये डाप प्रत्यय इसलिए अंत में आने वाले अन्न का लोप हो जाता है तो सीमा, वामा, दामा, या बहुराजा इत्यादि बनता है। ये भेद है उससे। ङीप और ङीस और गीन ये तीनों प्रत्यय भी एक जैसे हैं, केवल स्वर से भेद हो जाता है इन सब में। कोई उदात्त हो जाता है, कोई अनुदात्त हो जाता है, कोई स्वरित हो जाता है। तो ङीप का उदाहरण, प्रमुख उदाहरण मैंने यहाँ रख दिया है, कर्तरी, दंडिनी, भवती इत्यादि। ङीस का उदाहरण है सिद्धगौरादिभ्यश्च सूत्र से गौरी, खनकी, रजकी इत्यादि। ङीन का उदाहरण है नारी, सारंगरवी इत्यादि। ऊंग का उदाहरण, ऊंग देखिए अंत में ऊ ऊ आएगा, ब्रह्म बंधु बधु इत्यादि। और ती प्रत्यय का ये एकमात्र उदाहरण है यूनस्ति ही सूत्र से युवती ही। तो इस तरह से प्रत्ययों का विभाजन हो गया। अब इसको आप जैसे मैंने बताया कि ये प्रत्यय, ती प्रत्यय कैसे, ये जो प्रत्यय मुख्यतः दो प्रकार के, कोई कुछ धातु के बाद लगने वाले, कुछ शब्द के बाद लगने वाले। फिर उसमें भी जो धातु के बाद लगने वाले थे उनका तीन प्रकार बता दिया, जो शब्दों के बाद लगने वाले थे उनके भी तीन बता दिए। लेकिन मुख्यतः इसमें कुछ प्रश्न होता है कि मुख्यतः प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं, तो ज़्यादातर जगह पे पांच प्रकार के होते हैं, ऐसा ही विशेष बताया गया है।
तो उन पाँच में से कुछ जो आपके पाठ्यक्रम में हैं, उस ऐसे विषय के कुछ आप प्रश्न हो तो यहाँ कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। अस्तु, नमस्कार।